हेलो बच्चों, कैसे हैं? तो आज की ये वीडियो खास करके रहने वाली है क्लास ट्वेल्थ मैथ्स कंपार्टमेंट बच्चों के लिए। जानता हूं कि घबराए हुए हो, मैथ्स वैसे ही पहले से डर लगा होता है, और सर ऐसा क्या करें कि अब हमारा जो कंपार्टमेंट का एग्जाम है ना, जो एक बार में निकल जाए। तो बच्चों इस वीडियो को बड़े सीरियसली देखना है अगर सच में पास करना चाहते हैं अपने compartment exam को। आप लोग सबसे बड़ी गलती कहाँ करते हैं पता है? वो चीज मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। आप लोग को पता है कि हाँ भाई मैथ्स मेरे से नहीं हो रही है, फिर भी आप लोग एक ऐसे पार्ट में घुस जाते हैं जहां से निकलना बाहर हो जाता है। अब अगर मैं क्लास ट्वेल्थ मैथ्स की बात करूं तो इसको ना दो भागों में मैं डिवाइड करना चाह रहा हूं। एक पार्ट डिवाइड कर रहा हूं मेरे बच्चों कैलकुलस, ठीक है, और दूसरा पार्ट मैं यहां पे डिवाइड कर रहा हूं आप लोग का नॉन कैलकुलस, ठीक है जी। अब अगर मैं कैलकुलस की बात करूं, ठीक है, जिसमें डेरिवेटिव, इंटीग्रेशन ये बहुत सारा पूछा जाता है, आप लोगों को पता है, उसके आगे भी एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव, ये सारा बहुत सारी चीजें हैं, ठीक है। तो ये मोटा मोटी अगर मैं बात करूं ना 45 से 50 मार्क्स, इस बार भी कम से कम I think 51 marks का पेपर में आया था, यहां से देखने को मिलता है। अब ये थोड़ा टफ पोर्शन होता है बच्चों के लिए, है ना, मैथ्स का। तो अब आपने क्या करना है, देखो मोटा मोटी आप लोग आप लगा के चलो कि आप लोग के एग्जाम के 40 डेज रह गए हैं मोटा मोटी, तो ये कैलकुलस वाला पार्ट तो बिल्कुल आप लोग छोड़ दो। आप लोगों ने मेन फोकस क्या करना है बच्चों, आप लोगों ने करना है नॉन कैलकुलस वाले पार्ट में फोकस, बस यही है। तो इसका मतलब बर्डन क्या हो गया, आधा हो गया। देखो, और ये जो तैयारी कर रहे हो ना इस पार्ट की, इस पार्ट की 100% तैयारी करो, ठीक है। अपने जो एनसीईआरटी बुक है उसके क्वेश्चंस, उसके एग्जाम्पल्स के क्वेश्चन वहीं से ज्यादा आते हैं कंपार्टमेंट में, ध्यान रखना, वो एकदम जी जान लगा के उसकी तैयारी करो। अब इसके अंदर क्या क्या करना है देखो, जैसे कि रिलेशन एंड फंक्शन, बहुत सिंपल सा चैप्टर है, आराम से है, ठीक है। ये कहीं ना कहीं आपने इलेवेंथ में भी पढ़ा होता है तो थोड़ा आपका बेस बना है। उसके बाद आ जाओ इनवर्स ट्रिगो, इसमें से भी कुछ चीज आप लोग का डिलीट है, है ना, तो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री या ट्रिगो लिख रहा हूं मैं, तो ये आपने करना है। उसके बाद आ जाओ नेक्स्ट बच्चों मैट्रिसेस, बहुत सिंपल है, ठीक है। डिटर्मिनेंट्स, हर कोई बच्चा ये जो दो चैप्टर हैं, चैप्टर नंबर थर्ड फोर्थ, सबसे पहले इसी को ही करता है, वो इतना इजी है, ठीक है। डिटर्मिनेंट्स तो ये आपने अच्छे से करके जाना है, कुछ नहीं है, बड़े सिंपल सिंपल चीजें इसमें पूछी जाते हैं, ठीक है। चलो इसके बाद ये तो हो गया हमारा क्या, पहली बुक का पार्ट वन जो आपका। पार्ट टू के अंदर आपने क्या करना है, थ्री डी ठीक है, एंड वेक्टर्स। ये बस टोटली क्या है पता है, इसमें सिर्फ फॉर्मूले पूछे जाते हैं भाई, जैसे स्ट्रेट लाइन का हो गया, ठीक है, परपेंडिकुलर के लिए, पैरेलल के लिए, ये सब चीजें फॉर्मूले याद करो। फॉर्मूले याद हो गए ना, कुछ नहीं है यार, बहुत सिंपल चैप्टर में खुद कह रहा हूं, मेरे को बड़ा मजा आता था करने के लिए, ठीक है ना। इसके बाद बच्चों एलपीपी, ठीक है, लीनियर जो प्रोग्रामिंग है आपका, अच्छा खासा मतलब चार मार्क्स के अंदर इसका आपका पूछा जाता है इसके ऊपर क्वेश्चन, ठीक है। ये आपका ग्राफ के बेस्ड है, है ना, ग्राफ के ऊपर बनाना होता है, आप लोगों को पता है, बहुत चीज है। अगर क्या हो रहा है, ट्रू हो रहा है तो किसके अंदर आएगा, ओरिजिन की तरफ, इस तरीके से। क्या याद आ रहा है कुछ? हाँ, तो बड़ा मजा लगता है इस क्वेश्चन को करने में। ये आपने यहां से बड़े आराम से करना है। और बस इसमें से एक चीज उठा लो और प्रोबेबिलिटी, ठीक है। अच्छा, इस प्रोबेबिलिटी में खास करके एक बेस थ्योरम आता है, ठीक है, चार मार्क्स का पूछा जा सकता है, तो वो बेस थ्योरम जरूर आप करके जाना, ठीक है बच्चों। बस यही कर लो। देखो कितने हो गए, एक दो तीन चार पांच छह सात, ये तो मैंने हटा दिया, ये टोटल फिफ्टी परसेंट आपका लगभग कवर कर रहा है। तो अगर यहां से अगर आप जेन्युइन ढंग से करके जाते हैं और फोर्टी फाइव भी लेके आते हैं, पास हो गया ना भाई, बेड़ा पार हो गया भाई, ठीक है। तो बस मैंने क्या कहा, एनसीईआरटी को पहले फोकस करो। और दूसरी चीज अगर बोलूं, सच में मैं अगर अपनी बात करूं, मैं जो एग्जाम्पलर है एनसीईआरटी एग्जाम्पलर वो भी करता था, तो बस ये दो चीज कर लो, जो एनसीईआरटी और एग्जाम्पलर है इसको अच्छे से कर लो यार, पास हो जाओगे। हजारों किताबों करने की जरूरत नहीं है कि भैया वो टेस्ट पेपर ले लिया, वो ले लिया, वो ले लिया, बस इस पे फॉलो करो, बस आपका सारा क्लियर हो जाएगा। और जैसे कि आप लोग को पता ही है, सिर्फ मैं मैथ्स के बात ही नहीं कर रहा हूं, जिन कई सारे ऐसे बच्चे होंगे जो इकोनॉमिक्स में कंपार्टमेंट होगी, जिनकी अकाउंट्स के अंदर होगी, ठीक है, तो ये सारी बीएसटी के अंदर होगी, तो ऑलरेडी आप लोग की क्लासेस चल रही है, तो आप लोग ग्रूमिंग एजुकेशन के साथ जो टाइम टेबल है चेक करिए, ठीक है। यह सात बजे से क्लास होती है आप लोग की, तो शेड्यूल दे रखा है ऑलरेडी, आप कम्युनिटी पोस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो वहां ज्वाइन करके भी जो क्वेश्चंस हम लोग करा रहे हैं, जो कॉन्सेप्ट हम लोग समझा रहे हैं हर एक चीज का, वो बड़े गौर से देखो, क्योंकि मकसद ये है ग्रूमिंग का कि आप लोग पास हो जाओ, है कि नहीं है। तो तैयार है ना सब? तो बस ये स्ट्रेटजी फॉलो करो बच्चों, क्या क्या चैप्टर्स आपने करने हैं देखो, इस बार आपका कंपार्टमेंट जो एग्जामिनेशन है आराम से निकल जाएगा। मिलते हैं बच्चों बहुत जल्द और एक वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय श्री श्याम।